Anda Do Pyaza आज मैं बना रही हूँ और ये इतना टेस्टी बनता है कि सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाते हैं अंडा दो प्याज़ा की ज़बरदस्ती रेसिपी, मसालेदार घर के मसालों के साथ बनी हुई और बहुत ही टेस्टी सी ये रेसिपी। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर पैन गरम करने रख दिया है और पैन में हमने ऐड कर देना है दो मीडियम साइज़ की प्याज, जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है और एक टीस्पून जितना मैंने इसमें तेल जो है वो ऐड किया हुआ है। अब प्याज को हमने थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक भुनना है। उसी के साथ साथ मैंने यहाँ पर एक हरी मिर्च भी ऐड कर दी है और उसे भी थोड़ा सा मिला देंगे और उसी के साथ साथ हमें इसमें डाल देना है एक बड़ा सा टमाटर कटा हुआ। तो ये लाल सा एकदम मैंने टमाटर ले लिया था, वो टमाटर हमने डाल देना है रफली चॉप और उसे भी मिला देना है और अच्छे से भून लेना है हमने यहाँ पर ताकि एकदम सॉफ्ट हो जाए। तो अब ये क्या कर रही हूँ मैं, मसाले भी इसमें ऐड कर दूंगी। तो नमक ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक टीस्पून हमने इसमें डाल देना है लाल मिर्ची पाउडर जो तीखी वाली मैंने इस्तेमाल की है और एक टीस्पून जाएगा इसमें धनिया पाउडर। अब इसे हमने अच्छे से मिला देना है और मसाले जब मिला रहे हैं हम तब हमने गैस की फ्लेम जो है वो लो रखी हुई है ताकि मसाले जले ना। अब इसमें हमने पानी भी डाल देना है ताकि हमारा जो एकदम स्मूथ पेस्ट जो है वो बन के रेडी होगा जब ये मसाले पानी के साथ पकेंगे। अब हमें इसमें इतना पका देना है कि पानी जो हमने ऐड किया हुआ है वो आधा हो जाए। तो चलिए अब हम ये पूरा अच्छे से मसाला जो है वो सॉफ्ट होने के लिए रख देते हैं। हाई फ्लेम पर हमने पका लेना है। तो जैसे आप देख सकते हैं पानी जो है वो आधे से भी ज़्यादा जो है वो हो चुका है ड्राई, मसाला एकदम सॉफ्ट हो चुका है। उसी के साथ साथ दूसरा हमने पैन रख देना है और उसमें हमने थोड़ा सा तेल डाल देना है और उसी के ऊपर थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर पाउडर मैंने डाल दी है, लगभग वन फोर टी स्पून मैंने ऐड किया हुआ है। इसे हमने तेल में थोड़ा सा मिक्स कर लेना है और उसके बाद अंडों को हमने इसमें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सात अंडे ले लिए थे जिसे मैंने बॉईल कर लिया था और ये बॉईल किए हुए अंडे हमने डाल देना है और अंडों को हमने यहाँ पर अच्छा सा गोल्डन सी लेयर आने तक इसे कोट जो है होने देना है। थोड़ी सी लेयर भी आनी चाहिए, थोड़ी सी थिक। तो चलिए हम अंडे को भी अच्छे से हाई फ्लेम पर मसाले में यहाँ पर फ्राई कर लेते हैं। जैसे आप देख सकते हैं, देखिए एकदम अच्छी सी लेयर जो है वो इसके ऊपर आ गई है। तभी हमने इसी पैन में ऐड कर देना है cubes में कट किया हुआ capsicum और cubes में ही कट किया हुआ अनियन। तो यहाँ पर इसे हमने थोड़ा सा सौटे कर लेना है। इसका क्रंचीनेस नहीं जाना चाहिए, बस हमें थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक इसे सौटे कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से। तो इसे भी अब हम रख देंगे साइड में। उसके बाद हमने पैन गरम करने रख देना है और उसमें हमने ऐड कर देना है दो टेबलस्पून तेल और उसी के साथ साथ एक टीस्पून हमने ऐड कर देना है बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन। जब इस तरह से हल्का सा कलर चेंज होएगा, जो हमने मसाला रेडी किया हुआ था उसे देखिए मिक्सर जार में डालकर मैंने पीस लिया और इसे अब हमने हाई फ्लेम पर पकाना है। तो चलिए अब हम इसे मिक्स करते हुए पकाते हैं ताकि मसाले में बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो ये देखिए बहुत ज़बरदस्त मसाला रेडी होता है। उसके बाद हमने इसमें ऐड करना है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून और हाफ टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे garam masala पाउडर और मिलाएंगे और मिलाते हुए हमने यहाँ पर अच्छे से भुनना है। पहले जब हमने मसाला पीसा था उसमें हमने तीखी वाली लाल मिर्च का इस्तेमाल किया हुआ था और अभी हमने कलर के लिए इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया हुआ है। मिक्स कर लेंगे और ढक्कन ढककर हमें रख देना है लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए ताकि हमारा मसाला जो है वो बहुत अच्छे से पक जाए।
तो पाँच मिनट हो चुके हैं और ये देखिए तेल जो है वो ऊपर आ गया है अच्छी सी तरी और इसमें मसाला देखिए अच्छा सा भुन गया है। तो इसे थोड़ा सा हाई फ्लेम पर आधे मिनट के लिए और हम भूनेंगे और उसके बाद हमें इसमें डाल देना है फ्राई किए हुए अंडे। तो ये देखिए मसालेदार एकदम फ्राई किए हुए अंडे होते हैं ना, इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है और मिक्स कर लेना है। तो चलिए हम इसे ग्रेवी में थोड़ा सा मिक्स करते हैं। अभी हमने गैस की फ्लेम जो है वो लो रखी है क्योंकि मसाला वरना ज़्यादा हमारा ड्राई हो जाएगा। तो ये देखिए मिक्स कर लिया। अब इसके साथ साथ हमने जो फ्राई किया हुआ था capsicum और अनियन वो हमें डाल देना है। ऊपर से जाएगी एक टीस्पून कसूरी मेथी, थोड़ा सा भूनकर और क्रश कर कर ऐड किया हुआ है। ऊपर से जाएगा कटा हुआ हरा धनिया। इससे बहुत जो टेस्ट है ना अच्छा आता है कसूरी मेथी जब आप इस तरह से ऐड करते हैं, हरा धनिया ऐड करते हैं। अब बस हमें इसे मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका देना है। और दो मिनट बाद हमारा ये बहुत ही ज़बरदस्त ढाबा जैसा, रेस्टोरेंट जैसा अंडा दो प्याज़ा जो है वो बनके हो जाएगा रेडी। ये देखिए हमने मिक्स कर लिया, लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक ढककर रख दिया था और फिर गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और फिर हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए कितना बेहतरीन सा इसका मसाला जो है वो बन के रेडी हुआ है। मसालेदार सा रोटी पराठे के साथ खाने के लिए एकदम परफेक्ट और बहुत ही लजीज बनता है। तो इस तरीके से आप ये अंडे की रेसिपी एक बार बनाएं, अंडा दो प्याज़ा। और ये देखिए एकदम ज़बरदस्त सा ये मसाला। और आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना। और कैसी लगी आपको अंडा दो प्याज़ा की रेसिपी हमें ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर कीजिएगा। Thanks for watching, have a good day.